हेलो दोस्तों, नमस्कार। जैसे कि आप देख रहे हैं कि पतिदेव यहाँ पे विराजे हुए हैं, तो सभी को नमस्कार कर दीजिए। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि माता पिता होने के नाते हमारे ऊपर बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है और जिस तरीके से आजकल की जो जनरेशन है थोड़ी विद्रोही होती जा रही है, क्योंकि हमारे जो पेरेंट्स होते हैं आजकल के, वो दोनों भी माता पिता वर्किंग होते हैं, न्यूक्लियर फैमिली होती है, बच्चों को टाइम नहीं दे पाते हैं, बच्चों को आईपैड, फ़ोन, टैबलेट के साथ छोड़ दिया जाता है। तो दोस्तों, हमारे लिए बहुत चैलेंजिंग हो जाता है कि हम बच्चों को किस तरीके से संभालें या उन्हें किस तरीके से हम उनको टेक केयर करके उनको समझ सके। तो दोस्तों, मैं कुछ पॉइंट्स शेयर करना चाहती हूँ एज अ पेरेंट्स कि ऐसी गलतियाँ जो हमें, ऐसा व्यवहार जो हमें कभी भी अपने baccho ke Sath नहीं करना चाहिए। दोस्तों, पहला है कि जिस भी बच्चे को मारा पीटा जाता है उसका टैलेंट ख़त्म हो जाता है और वो डरपोक बन जाता है, इसलिए कभी भी किसी भी बच्चे पे हाथ नहीं उठाना चाहिए। दूसरा, जिस बच्चे को बार बार टॉन्टिंग की जाती है, ऐसे जो बच्चे होते हैं फ्रेंड्स, वो कभी भी कोशिश ही करना छोड़ देते हैं। मतलब अगर वो कोशिश करना भी चाहता है तो उसे पता है कि मेरे मम्मी पापा को तो पता है कि ये नहीं करेगा, उन्होंने पहले डिक्लेयर कर दिया कि ये नहीं करेगा, तो ऐसे बच्चे ट्राई करना ही छोड़ देते हैं। इसलिए उनको कभी भी टॉन्ट नहीं मारना चाहिए किसी भी वे में, न मजाक में न सीरियसली। तीसरा दोस्तों, जिस बच्चे का मजाक उड़ाया जाता है, जैसे मैंने अभी ही पॉइंट में बोला कि टॉन्ट नहीं मारना चाहिए, तो जिस बच्चे का मजाक उड़ाया जाता है उसका जो है कॉन्फिडेंस ख़त्म हो जाता है। जब आप बार बार उसको बुली करते हैं या उसका किसी चीज़ में बार बार जब आप मजाक बनाते हैं तो उसके अंदर के जो टैलेंट है, जो कॉन्फिडेंस है, वो ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाता है। तो कभी भी बच्चे का मजाक तो नहीं उड़ाना चाहिए और स्पेशली पेरेंट्स ने तो कभी भी नहीं उड़ाना चाहिए। फ्रेंड्स, जिस बच्चे पर भरोसा नहीं किया जाता वह आगे चल के विद्रोही बन जाता है। ये लाइन आ, मैं आपको इस तरीके से एक्सप्लेन करूँगी कि अगर हम अपने बच्चे पे फेथ नहीं करते हैं तो अगर हम उनको कई बार कोई टास्क देते भी हैं तो उनको पहले ऐसा लगता है कि इनको तो पता ही है कि मैं नहीं करने वाला हूँ, जान तो मैं करता ही नहीं हूँ। आप समझ रहे हैं ना, वो करने वाला होता है तो भी वो उस चीज़ के अगेंस्ट में चले जाते हैं। और फिफ्थ, जिस बच्चे के अच्छे काम करने पर भी उसकी तारीफ़ नहीं होती, वो बच्चा वो काम करना और अपनी पसंद को भी छोड़ देता है। तो अगर आप लोग भी अपने बच्चों से इस तरीके का व्यवहार कर रहे होंगे, या आज से अगर हम भी शायद इस तरीके का व्यवहार गलती से कर रहे होंगे, तो दोस्तों आज से हम ये प्रण करें कि अपने baccho ke Sath इस पांच तरह के व्यवहार को हमको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। उनके ऊपर हाथ नहीं उठाना चाहिए, उन्हें टॉन्ट नहीं मारना चाहिए, उनका मजाक नहीं बनाना चाहिए, उन पर फेथ करना चाहिए और उसके अच्छे काम को अप्रिशिएट करना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको ये चीज़ पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हम आपको ऐसे ही नए नए पेरेंटहुड्स, कॉमेडी और बाकी चीज़ें शेयर करें। Thank you दोस्तों, जय श्री राम।